दिल्ली की जेल से मिले 117 मोबाइल फोन पांच अधिकारियों को किया गया सस्पेंड जेल प्रसासन पर उठा सवाल राजधानी दिल्ली में आजकल एक और जहाँ पुलिस की कारवाई का मजाक बना हुआ है वहीं दिल्ली की एक जेल में चले तलासी अभ्यान में 117 मोबाइल फोन बरामद हुई है जिसके बाद विभागया कारवाई में जेल के पाच अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया गया है यह पूरी घटना दिल्ली के मंडोली जेल की है आपको बता दे कि इस कारवाई में जेल के दो उप अधिक्छक एक सहायक अधिक्छक एक प्रधान वार्डन और एक वार्डन को सस्पेंड किया गया है खबर है कि डीजी जेल संजय बैनिवाल ने सभी जेल अधिक्छकों को तलासी के लिए टीम बनाने और उनकी जेलों में मोबाईल फोन समय तमाम प्रतिबंधित बस्तूओं का पता लगाने का निर्देश दिया था जिसके बाद यह कारवाई की गई और 117 मोबाईल फोन बरामद हुए आपको बता दे कि मंडोली जेल में इससे पहले भी विस से 17 दल के छापे में कैदियों के पास से मोबाईल फोन और हाथ से बने चाको बरामद किये जा चुके हैं बहरहाल इस घटना के सामने आने के बाद एक बार फिर पुलिस पर सवाल या निसान उठने लगे हैं तो ये थी इस वक्त की ब्रेकिंग अपडेट ऐसे इक खबरों में बने रहें वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें ज्यादा ज्यादा सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें